राधे राधे दोस्तों, आज आपके साथ शेयर करूँगी बहुत ही तीखा चटपटा दिल्ली का मशहूर राम लड्डू। बहुत ही टेस्टी और यम्मी, बनाने में बिल्कुल आसान है। तो चलिए बनाते हैं। तो मैं एक कटोरी उड़द दाल ले रही हूँ। ऐसे मूंग दाल, मसूर दाल दोनों से बना सकते हो, पर मैं उड़द दाल से बना रही हूँ। आपके पास जो भी दाल होगा ले लीजिएगा, बस अरहर दाल छोड़कर मूंग दाल, मसूर दाल दोनों तीनों का बनता है। तो मैं एक कटोरी लेकर रात को ही भिगोकर इसे रख ली थी। आप चार से पाँच घंटा ज़रूर भिगोइएगा, इससे अच्छा बनता है और भीग जाता है अच्छा तो अच्छा बनता है। तो अगर आप भुला, फुलाना भूल गए हैं तो इसका भी एक बताती हूँ कि गर्म पानी में डालकर एक घंटा तक छोड़ देंगे तो फूल जाएगा तुरंत, मतलब एक घंटा में फूल कर तैयार हो जाएगा दाल। तो मेरा दाल रेडी था, तो मैं इसे जार में डालकर पीस ले रही हूँ। अच्छा सा स्मूथ बैटर, थोड़ा सा दरदरा भी रख, रखेंगे। तो इसमें जार में मैं धो कर अच्छे से साफ़ करके उड़द दाल को जार में पीस ले रही हूँ। देखिए अब इसमें कुछ मसाले डालूँगी मैं, जैसे जीरा और काली मिर्च आधी आधी चम्मच है, दो हरी मिर्च, आप ज़्यादा तीखा खाते होंगे तो ले लीजिएगा ज़्यादा, और तीन कलियाँ लहसुन का है। लहसुन अगर नहीं खाते हैं तो इसे स्किप कर लीजिएगा। अब यहाँ पे थोड़ी सी पानी डालकर मैं इसे अच्छा सा स्मूथ बैटर बना लेती हूँ। देखिए ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, गाढ़ा बैटर ही बनता है। देखिए जैसे कि आप बड़ा बनाते हो उस टाइप से बना लीजिएगा, और थोड़ा दरदरा रहेगा तो बहुत अच्छा इसका स्वाद आता है और खाने में भी मुँह में आता है। इसे एक अच्छा सा बड़ा बॉल में निकाल लेंगे दोस्तों। इसे बनाइएगा तो बहुत चाय के साथ बहुत अच्छा लगता है, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। अब यहीं पे मैं सूखे मसाले डाल देती हूँ, आधी चम्मच लाल मिर्च, आधी चम्मच हल्दी पाउडर और आधी चम्मच कुटी हुई काली मिर्च है। कुटी हुई से ज़्यादा स्वाद आएंगे, कुटी हुई काली मिर्च ज़रूर डालिएगा। और यहीं पे डालूँगी मैं हींग, थोड़ी सी एक पिंच हींग डालूँगी। हींग से स्वाद बहुत अच्छा आता है, ज़रूर डालिएगा अगर आपके घर में हींग होगा तो। अब इसमें नमक स्वाद के अनुसार ले लेंगे। अब इसे अच्छे से फेंट लेंगे, मतलब एकदम फ्लफी होने तक इसे फेंटना है, ताकि ये पानी में डाले तो ऊपर उठने लगे। एकदम बहुत ही अच्छा इसे सॉफ्ट बनाना है फ्लफी करके। अब हाथ से या जो भी आप रखे हैं उससे आप इसे अच्छे से फेंट लीजिएगा। तो मैं फेंट कर तैयार कर लेती हूँ। और फ्रेंड अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, हमें ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा और बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। तो लीजिए यहाँ पर मैं फेंट कर तैयार कर ली थी, एकदम फ्लफी हो गया था, उठ गया था एकदम। इसे 10 मिनट के लिए रेस्ट पर छोड़ देंगे। फिर गैस पे कढ़ाई चढ़ चढ़ा लेंगे और तेल को गर्म कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे आ गई किचन में और कढ़ाई ले ले रही हूँ, इसमें तेल डालकर गर्म कर ले रही हूँ।
बहुत ही अच्छा बनता है दोस्तों, एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा आप। बच्चों को टिफ़िन में हो या चाय शाम के नाश्ता हो तो फ्रेंड एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरह से, बहुत टेस्टी लगता है। अब थोड़ी सी हाथ में पानी लगा लेंगे और थोड़ा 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 करके तेल में डालते जाएँगे। देखिए अपने आप ही ऊपर आते जाएगा। देखिए आप देख सकते हो कि ऊपर आ रहा है, अपने आप ऊपर होने लग रहा है। तो इसी तरह से सारे को मैं बना लूँगी। तो एक बैच तैयार हो रहा है। अब अच्छे से इसको चलाते हुए, हिलाते डुलाते हुए इसको पका लेंगे। इस तरह से पलटते जाएँगे और पकाते जाएँगे। बहुत ही जल्दी आसानी से बन जाता है, बच्चे भी बनाकर तैयार कर ले, लेकिन इसका टेस्ट इतना अच्छा लगता है, इतना अच्छा खुशबू आ रहा है कि मैं आपको बता नहीं सकती। तो अपने घर में ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों इस तरह से बनाकर। तो लीजिए राम लड्डू हो गया तैयार। और दिल्ली का फेमस राम लड्डू है, इसे ज़रूर वहाँ पे बनता है और सभी के घर में बनता है। तो मैं भी ट्राई करी हूँ, आप भी अपने घर में ट्राई कीजिए और खाइए। लीजिए राम लड्डू बनकर तैयार है और इन्जॉय कीजिए। इसमें थोड़ी सी प्याज डाल दीजिए, थोड़ी सी मूली का कद्दूकस करके डालिए, थोड़ी धनिया पत्ती डालिए, थोड़ी सी मिर्ची डालिए और ऊपर से हरी चटनी डालिए। तो इस तरह से आप करके तो लीजिए, मैं ला, टमाटर की लाल चटनी के साथ आपको सर्व कर रही हूँ। आप हरी धनिया के साथ खाइए या केचप के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी लगता है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा फ्रेंड। तो आज की रेसिपी आपको मेरी कैसी लगती है हमें ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा, हमें ज़रूर बताइएगा कमेंट में, और आपका सपोर्ट बहुत अच्छा लगता है। आपसे बातें करते करते मैं रेसिपी को ट्राई पूरा बना दी। अब आप अपने घर में खाइए और एंजॉय कीजिए। तो लीजिए, बहुत ही टेस्टी बनी है, खाइए और अपने घर में भी बनाइएगा आप, और हमें बताइएगा कि मेरी रेसिपी आपको कैसी लगती है। कितना सुंदर है ना दिखने में भी और खाने में भी, टेस्टी टेस्टी हेल्दी बनकर तैयार हो गया राम बड़ा। खाइए और एंजॉय।